हेलो बच्चों, मैं Usha Sharma, Victorious International School Atrauli, Aligarh से। आज हम क्लास एट्थ में चैप्टर इलेवन सच्चा सुख के क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। ओके, यस, फर्स्ट क्वेश्चन है, सेठ का स्वभाव कैसा था, उसके दान पुण्य के बारे में बताओ। आंसर है, एक धनी सेठ थे, अत्यंत विनम्र और उदार, धर्मपरायणता इतने कि कोई साधु संत उनके द्वार से निराश न लौटता, भरपेट भोजन पाता, भंडार द्वारा भंडार द्वार सबके लिए खुला था, जो हाथ पसारे वही पाए। यस, नेक्स्ट है, अकस्मात सेठ की हालत को क्या हो गया? सबे दिन होत न एक समान, अकस्मात दिन बदले और सेठ की हालत पतली हो गई, यानी खराब होने लगी। कुंदनपुर नामक नगर कहाँ पर स्थित है? सेठ के यहाँ से आठ दस कोस की दूरी पर कुंदनपुर नामक स्थान स्थित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा। यस, देखिए एमसीक्यू। सेठ का भंडार द्वार सबके लिए खुला था। सेठ के मरने की नौबत आ गई। कैसे मरने की? भूखों मरने की नौबत आ गई। यस, नेक्स्ट देखिए, धन्ना सेठ की सेठानी को कैसी शक्ति प्राप्त थी? देवी शक्ति। पेड़ के पास कौन छटपटा रहा था? कुत्ता। चौके के ऊपर कैसा कुंदा लगा रहता था? लोहे का। रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यस, धर्मपरायण इतने कि साधु संत उनके द्वार से न लौटता, भरपेट भोजन पाता। विपदाग्रस्त सेठ ने उन्हीं के हाथ यज्ञ बेचने का विचार किया। यस, नेक्स्ट है, पसीने उस पसीने से उसकी सारी देह लथपथ हो गई और पेट में चूहे कूदने लगे। आसपास कोई बस्ती भी दिखाई नहीं दे रही थी। स्वयं एक लोटा जल पीकर और थोड़ा विश्राम करके उन्होंने अपना रास्ता पकड़ा। निस्वार्थ भाव से किया गया कर्म ही सच्चा यज्ञ महायज्ञ है। यस, मिलान कीजिए। धन्ना सेठ दान और यज्ञ, पोटली मोटी मोटी रोटियां, दुर्बल कुत्ता, सेठानी देवी शक्ति प्राप्त। ओके, किसने किससे कहा एक यज्ञ ही बेच डालो? सेठानी ने सेठ जी से।
कहो सेठ, कैसे आना हुआ? धन्ना सेठ ने सेठ जी से। ओके, संकट में हूँ और एक यज्ञ आपके हाथ बेचने आया हूँ। सेठ जी ने धन्ना सेठ से, सेठ जी, यह यज्ञ खरीदने के लिए तो हम तैयार हैं, पर आपको अपना महायज्ञ बेचना होगा। धन्ना सेठ की पत्नी ने सेठ जी से। ओके बेटा, तो ये क्वेश्चन आप बुक में फिल कर लेंगे और फ़र्स्ट क्वेश्चन कॉपी में करेंगे एंड लर्न करेंगे बेटा। ओके, सो बाय बेटा।